Hello friends, welcome to our channel Let's Learn From Home. My name is Suraj. आज हम लोग MPS001 का यूनिट थर्ड स्टार्ट करेंगे, Rights. तो ये हमारा IGNOU का प्लेलिस्ट है जिसमें बहुत सारे प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोज़ हैं, तो आप जो आपको कंफर्टेबल लगे, जो आपको पढ़ना है वो जाके देख सकते हैं। और एक बार स्क्रीन को पॉज करके आप देख सकते हैं कौन कौन से प्लेलिस्ट हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग अपना सब्जेक्ट या फिर अपना प्लेलिस्ट चूज़ कर सकते हैं। तो आज हम लोग पहले देखते हैं Rights में कंटेंट क्या क्या है Rights का। तो स्ट्रक्चर में क्या क्या है Rights का, सबसे पहले यानी IGNOU के बुक के अकॉर्डिंग, ये सारा IGNOU के आ, बुक के ही अकॉर्डिंग है। तो सबसे पहले है इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन है, उसके बाद फिर Rights मीनिंग एंड नेचर है Rights का, उसके बाद Rights क्लेम एंड पावर में डिफरेंस है, मीनिंग ऑफ Rights है, फिर नेचर ऑफ Rights है। और थ्योरीज में देखते हैं क्या क्या Rights का थ्योरीज है। थ्योरी ऑफ नेचुरल Rights है, लीगल Rights है, हिस्टोरिकल थ्योरी ऑफ राइट है, social welfare theory of right है, मार्क्सियन थ्योरी ऑफ राइट है। तो और उसके बाद फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क ऑफ राइट में है राइट ऑफ पीपल्स, लास्ट की theory of right, theory of human right. तो ये सारे को धीरे धीरे कवर करेंगे हम लोग। इंट्रोडक्शन फर्स्ट पॉइंट में क्या कहा जा रहा है कि Rights जो है वो सोशल क्लेम्स है, ठीक है, और वो इंडिविजुअल के पर्सनालिटी को डेवलप करता है और उसे खुद पे डिपेंडेंट बनाता है, ठीक है। यानी Rights जो है वो एक सोशल क्लेम्स है, उसके बाद वो क्या करता है कि सोशल क्लेम्स इंडिविजुअल के पर्सनैलिटी को डेवलप करता है और पर्सनैलिटी को डेवलप करता है और साथ में उसे खुद पे डिपेंडेंट भी बनाता है, ठीक है। ये फर्स्ट पॉइंट हो गया। और सेकंड पॉइंट में कहा गया है कि अगर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है तभी वो फंक्शन अच्छे से कर सकता है जब वो Rights का जो यानी यानी वो तभी फंक्शन अच्छा से कर सकता है जब वो पीपल्स के राइट को अच्छे से फुलफिल करे, ठीक है, यानी पीपल्स के राइट को मेंटेन करे, तभी वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट अच्छे से फंक्शन कर सकता है। अब नेक्स्ट पॉइंट में क्या कहा जा रहा है कि state never give right, they only recognise them, government never grant right, they only protect them. यानी इसमें कहने की कोशिश की जा रही है कि स्टेट जो है वो कभी Rights देता नहीं है, वो रिकॉग्नाइज करता है, ठीक है। यानी वो सोसाइटी के द्वारा राइट यानी क्लेम को राइट बनाया गया और स्टेट क्या किया किया कि स्टेट जो है उससे रिकॉग्नाइज किया, ठीक है। और गवर्नमेंट जो है वो कभी Rights को ग्रांट नहीं करता, नहीं, कभी Rights को देता नहीं है, वो सिर्फ प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। Rights को प्रोटेक्ट किया जाता है गवर्नमेंट के थ्रू। यानी इस पॉइंट पे हम लोग कह सकते हैं कि जैसे राइट टू लाइफ है, ठीक है, राइट टू लाइफ है, तो इसमें क्या किया गया है कि राइट टू लाइफ जो है वो कोई गवर्नमेंट ने नहीं दिया है, यानी किसी गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया नहीं है, ये राइट टू लाइफ है, ये खुद का राइट है, एक इंडिविजुअल का अपना राइट है, और ये राइट टू लाइफ को प्रोटेक्ट करता है गवर्नमेंट कि यह राइट टू लाइफ यानी आपको किसी से हार्म ना हो, आपका जो राइट टू लाइफ है यानी आपकी यानी लाइफ को प्रोटेक्ट करने का काम किसका है, गवर्नमेंट का है। तो गवर्नमेंट जो है सिर्फ प्रोटेक्ट करता है राइट टू लाइफ को, यानी ग्रांट नहीं करता है, राइट टू लाइफ आपका क्लेम नहीं करता है गवर्नमेंट, ये राइट टू लाइफ नहीं देता है, नहीं आपको राइट टू लाइफ दिया जाता है या राइट टू लाइफ आपसे छीन लिया जाता है, ये गवर्नमेंट का काम नहीं है। राइट टू लाइफ को प्रोटेक्ट करना गवर्नमेंट का काम है।
और नेक्स्ट पॉइंट में कहा जाता है कि right can be social and for individual also, यानी इसमें कहा जाता है कि राइट जो है वो सोसाइटी के लिए भी हो सकता है और इंडिविजुअल के लिए भी हो सकता है, ठीक है। Rights जो है पर्टिकुलरली किसी इंडिविजुअल के लिए ही हो, यही ये पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है और सोसाइटी के लिए भी हो, ये भी पॉसिबल है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे Rights का जो है मीनिंग और नेचर क्या है, ठीक है। तो बहुत सारे जैसे प्रीवियस पॉइंट्स में हम लोग ने देखा कि इंडिविजुअल की बात आई, सोसाइटी की बात आई, ठीक है, यानी सोशल, इंडिविजुअल और स्टेट के बारे में बात आया, गवर्नमेंट के बारे में बात आई, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के बारे में बात आई, स्टेट्स के बारे में बात आई। तो ये कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट पैदा कर रहा है कि एक इंडिविजुअल और स्टेट में क्या डिफरेंस है, ठीक है, स्टेट और इंडिविजुअल में क्या डिफरेंस है, स्टेट क्या है, इंडिविजुअल क्या है, गवर्नमेंट क्या है, कहीं कॉन्फ्लिक्ट है, Rights है, Rights में Rights से रिलेटेड जो है इंडिविजुअल और स्टेट में कहीं कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो रहा है, तो उसके बारे में हम लोग अब जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो है रिलेशन क्या है इंडिविजुअल और स्टेट के बीच में Rights को लेकर, ठीक है। हमें हमेशा से बहुत समय से ये है कि relation between the rights between the individual and the state has been an important question of political theory, यानी Political theory का ये हमेशा से बहुत सा, यानी एक तरह से आ, कह सकते हैं कि बहुत बड़ा रिलेशन है या फिर एक तरह से कॉन्फ्लिक्ट नेचर का कॉन्फ्लिक्ट है इंडिविजुअल या स्टेट में, या फिर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन एक तरह से बनकर उभर कर आता है कि Political theory में कि ये इंडिविजुअल और स्टेट में क्या रिलेशन है, यानी रिलेशन बिटवीन इंडिविजुअल और स्टेट में क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बन के आता है, फर्स्ट पॉइंट यही कहा जा रहा है। और इट और ये एक तरह से कह सकते हैं कि it is the point of confusion between the political philosophers since the ages, यानी एक तरह से ये एक पॉइंट ऑफ कन्फ्यूजन है कि इंडिविजुअल और स्टेट में क्या रिलेशन है, रिलेशनशिप क्या हो सकता है, ठीक है। Rights को लेकर तो थोड़ा ज़्यादा ही कन्फ्यूजन है, क्योंकि आप कह सकते हो कि अब Rights स्टेट देता है या फिर स्टेट को प्रोटेक्ट करना पड़ता है, बहुत सारी बातें हैं जो कन्फ्यूजन क्रिएट करता है। आपको भी कन्फ्यूजन हो रहा होगा, ये पहले से बहुत सारे पॉइंट जो ये चारों पॉइंट में आपको थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन हुआ होगा कि ये क्या कहा जा रहा है, ठीक है। लेकिन आगे क्लियर होते जाएगी कि ये बात क्या कह रही है, यानी किस तरह से ये Rights जो है वर्क करता है या फिर किसके द्वारा ये दिया जाता है या क्या है Rights जो है, ये धीरे धीरे समझ में आएंगे। अब आगे है कि it is always a topic of debate whether the state is important और द इंडिविजुअल. मतलब इसमें कहने की कोशिश की जा रही है कि अब जो है अब आगे ये हमेशा डिबेट का बात रहा है कि स्टेट इंपॉर्टेंट है या इंडिविजुअल, स्टेट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाए, यानी स्टेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या इंडिविजुअल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Plato believes that the state alone can give justice, यानी प्लेटो का कहना था कि स्टेट जो है वो अकेला स्टेट जो स्टेट को वो इंपॉर्टेंट दे दिया, यानी प्लेटो के द्वारा स्टेट को इंपॉर्टेंट दिया गया कि स्टेट जो है वो एलोन यानी खुद ही जस्टिस कर सकता है, और इंडिविजुअल का क्या काम है कि वो अपना ड्यूटीज़ को यानी उसके जो ड्यूटीज़ हैं उसको अपने बेस्ट वे में परफॉर्म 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 करे, यानी अपने एबिलिटी के अनुसार से, अपने कैपेबिलिटी के अनुसार से अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करे। स्टेट का जो काम है वो जस्टिस करना या Rights को देना या जो भी है वो स्टेट का काम है। यानी स्टेट यहाँ क्या हो गया, प्लेटो के अनुसार से स्टेट का सुपरमेसी दिखाया जा रहा है, एज कंपेयर टू इंडिविजुअल जो है स्टेट का सुपरमेसी ज़्यादा दिख रहा है।
और अब जॉन लॉक के अनुसार से कहा जा रहा है कि John Locke views that the state as a means exist for an end and the end is the individual. मतलब इसमें कहा जा रहा है कि स्टेट जो है वो एक तरह से मीन है। मीन क्या है कि without individual state can not exist, यानी स्टेट एक मीन है। मीन किस सेंस में है कि सारा जो फंक्शन है वो इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है, यानी जो भी स्टेट जो है एग्जिस्ट कर रहा है वो इंडिविजुअल पे, यानी स्टेट जो वर्क कर रहा है वो इंडिविजुअल के लिए वर्क कर रहा है, ठीक है। तो एक मीन की तरह काम कर रहा है, एक मीडियम की तरह काम कर रहा है, और वो जो है एंड जो है यानी किसके लिए काम कर रहा है स्टेट, स्टेट काम कर रहा है इंडिविजुअल के लिए। यानी जॉन लॉक क्या किसको इंपॉर्टेंस दे दिया, इंडिविजुअल को इंपॉर्टेंस दिया गया जॉन लॉक के द्वारा। तो प्लेटो ने किसको इंपॉर्टेंस दिया, स्टेट को इंपॉर्टेंस दिया एज कंपेयर टू इंडिविजुअल, और जॉन लॉक ने किसको इंपॉर्टेंस दिया, इंडिविजुअल को इंपॉर्टेंस दिया एज कंपेयर टू स्टेट। अब आगे जाके क्या होता है कि फिफ्टीन यानी अब आगे क्या होता है कि फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी में यूरोपियन कंट्रीज़ में ये इंडिविजुअल का Rights है, ठीक है, इसके बारे में बात होने लगती है, यानी इंडिविजुअल के Rights को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने की बात हुई, यानी इंडिविजुअल के भी कुछ Rights हैं उसके बारे में बात होने लगी। कब होने लगी बात, फिफ्टीन और सिक्सटीन सेंचुरी में, ठीक है। और इसमें क्या कहा गया फिफ्टीन और सिक्सटीन सेंचुरी में जब इंडिविजुअल के Rights के बारे में बात हो गई तो ये एक, एक कॉन्सेप्ट निकल कर आया कि अगर Rights जो है स्टेट के पास अगर Rights जो है गारंटी गारंटीड है, यानी स्टेट जो है गारंटी देता है Rights का, तो एक तरह से एब्सोल्यूटिज्म जो है वो स्टेट का नज़र आता है, यानी Rights जो है सिर्फ स्टेट जो है नहीं दे सकता। जैसे राइट टू लाइफ की बात की किया गया कि राइट टू लाइफ अगर स्टेट के हाथ में दे दिया जाए, यानी राइट टू लाइफ को अगर स्टेट जो है प्रोटेक्ट मतलब ये करे, गारंटी दे स्टेट कि हाँ आपको राइट टू लाइफ दिया जाता है, तो उसके पास राइट टू लाइफ जो है कि लेने का भी क्षमता रहेगा। फिर स्टेट को अगर स्टेट दे रहा है राइट तो उसके पास लेने का भी क्षमता रहेगा, तो राइट टू लाइफ आपसे छीन लिया जाएगा इनकेस अगर। तो यहाँ क्या दिखता है कि एब्सोल्यूटिज्म जो है वो दिखाई देता है स्टेट का। तभी जो है कि Rights को जो है वो इंडिविजुअल का बना दिया गया, यानी Rights जो है belong to individual, now the rights belong to individual, यानी हर किसी का इंडिविजुअल का जो है एक Rights बन उभर कर आया फिफ्टीन सिक्सटीन सेंचुरी के बाद, जो कहने कहा जाने लगा कि Rights जो है वो इंडिविजुअल का है, स्टेट का नहीं है। स्टेट जो है सिर्फ प्रोटेक्ट कर सकता है Rights को, गारंटी नहीं दे सकता है। एब्सोल्यूटिज्म जो है वो नहीं होना चाहिए स्टेट का। राइट आगे पॉइंट में है कि right are the product of social nature, यानी राइट जो है वो सोसाइटी से उभर कर आया है, यानी राइट जो है यहाँ आप हम लोग कह सकते हैं कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में, जैसे हम लोगों ने अगर आप पॉलिटिकल साइंस स्टूडेंट हो तो आपको सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में देखने के लिए मिला था कि जब एनार्की यानी जब एक सोसाइटी था तो बहुत सारे लोग रहते थे एक सोसाइटी में, अर्ली स्टेज में चले जाओ तो बहुत सारे लोग रह रहे हैं सोसाइटी में, तो सब पीसफुल रह रहे थे, ठीक है, पीसफुल इन नेचर था। लेकिन क्या हुआ कि कुछ लोग जो है उपद्रवी कह सकते हो आप कि कुछ लोगों ने सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट किया, ठीक है, तो कुछ लोगों ने चोरी करने लगा, कुछ लोगों ने मारपीट करने लगा सोसाइटी में। तो क्या बनाया गया कि एक यानी सोसाइटी के सारे लोग जो बाकी थे पीस लवर जो थे, उन्होंने क्या किया कि एक पर्सन को अपना राइट दिया, ठीक है, यानी एक सोसाइटी में अपना राइट बनाया कि नहीं ये चोरी नहीं होना चाहिए, मेरा लाइफ, राइट टू लाइफ को प्रोटेक्ट किया जाए, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया कि एक इंडिविजुअल को बनाया, राजा बना दिया गया, ठीक है। एक इंडि-, एक इंडिविजुअल जो है वो राजा बन गया, किंग, और सारा जो प्रोटेक्शन का जो था, राइट टू लाइफ का प्रोटेक्शन जो था, यानी राइट टू लाइफ का या फिर हमारे प्रॉपर्टी का, तो प्रोटेक्ट करने के लिए किससे बोला गया, रूरल को, ठीक है, यानी एक किंग बना दिया गया। तो अब किंग का क्या काम हुआ कि उन उपद्रवियों को रोकना। तो Rights जो था वो किसका था, सोसाइटी का था। सोसाइटी ने खुद अपना राइट जो है वो बनाया और राइट किसको दे दिया गया, वो राइट जो है प्रोटेक्ट करने का राइट किसको अधिकार दिया गया, किंग को। किंग जो है वो राइट टू लाइफ या राइट टू प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करेंगे। तो इसी तरह से ये हुआ कि जो है सोसाइटी जो यानी राइट जो है वो सोसाइटी के द्वारा बनाया गया था और, अ, प्रोटेक्ट जो है वो करेगा डेमोक्रेटिक रूलर या फिर आप कह सकते हो स्टेट, जो भी हो, वो राइट टू लाइफ को, यानी राइट, राइट टू लाइफ नहीं, यानी Rights को जो है वो प्रोटेक्ट करेंगे। यानी सोसाइटी बेसिकली इसमें कहा जा रहा है कि राइट जो है वो सोसाइटी से उत्पन्न किया गया है। अब हम लोग देखेंगे राइट, क्लेम और पावर, यानी Rights के बारे में पढ़ेंगे, क्लेम्स के बारे में पढ़ेंगे, पावर्स के बारे में पढ़ेंगे, इसका डिफरेंस देखेंगे कि क्या क्या है, ठीक है। तो अब हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि rights are claims but every claims is not right. इसमें कहने की कोशिश की जा रही है कि Rights जो है वो क्लेम है, यानी विदाउट क्लेम एक राइट नहीं हो सकता है कोई भी राइट, ठीक है। यानी क्लेम है कि आपका लाइफ आपका है, ठीक है, आपका पेन आपका है, तो आप कह सकते हो कि आपका प्रॉपर्टी आपका है, आप एक इंडिविजुअल हो, आपकी, आपका प्रॉपर्टी आपका है, आपका Rights आपका, जो यानी एक राइट जो है वो क्लेम है, बट कोई भी क्लेम जो है वो राइट नहीं हो सकता है, ठीक है। यानी Rights क्लेम है लेकिन हर क्लेम जो है वो राइट नहीं है, ठीक है। यानी आप अभी मैंने पेन का बात किया तो एक पेन जो है आपका वो क्लेम आप कर सकते हो कि ये मेरी पेन है, लेकिन आप कॉपीराइट नहीं कर सकते हो कि ये मेरा ही पेन है, यानी मेरे द्वारा बनाया गया, मार्केट में अवेलेबल है, किसी के भी पास हो सकता है उस तरह का पेन, तो आप क्लेम नहीं कर सकते हो, ठीक है। यानी वो क्लेम है, वो राइट नहीं है। ये राइट नहीं है कि आपका ही पेन है, वो कॉपीराइट किसी और का है, ठीक है। तो इसी वजह से आप कह सकते हो कि हर क्लेम जो है वो राइट नहीं है और राइट जो है वो एक क्लेम है, लेकिन वो क्लेम तब है जब उसे रिकॉग्नाइजेशन मिला हो, यानी a claim is not right if it is not recognised. इसमें कहने की कोशिश की जा रही है कि क्लेम तब तक वो क्लेम है जब वो राइट नहीं बन सकता है जब तक उसे रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिला हो गवर्नमेंट के थ्रू, सोसाइटी के थ्रू, तो उसका रिकॉग्नाइजेशन मिलना चाहिए, ठीक है। और वो इन्फोर्स्ड नहीं है, यानी अगर वो इन्फोर्स नहीं किया गया है, क्लेम रिकॉग्नाइज्ड हो चुका है लेकिन इन्फोर्स्ड नहीं है, उसे लागू नहीं किया गया है, तब तक वो राइट नहीं है, ठीक है। यानी क्लेम तब तक राइट नहीं है जब तक उसे रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिला है, और राइट तब तक राइट नहीं है जब तक उसे इन्फोर्स्ड नहीं किया गया, यानी इन्फोर्स्ड होना भी ज़रूरी है, ठीक है, यानी लागू होना ज़रूरी है। Claim which are not recognised are empty claims, यानी जो क्लेम रिकॉग्नाइज नहीं किया गया उसे एम्प्टी क्लेम्स कहा जाता है, ठीक है। Claims not enforced are powerless claims, यानी जो क्लेम इन्फोर्स नहीं किया गया, जो जो क्लेम जो इन्फोर्स नहीं हुआ है वो पावरलेस है, यानी उसका कोई वैल्यू नहीं रह जा सकता, नहीं रहता, ठीक है।
अब आगे है कि claim become rights when they are recognised by the society, ठीक है, यानी क्लेम तभी Rights बन सकता है जब वो रिकॉग्नाइज किया गया है सोसाइटी के द्वारा, और they become right when they are maintain and enforced by the state. यानी सोसाइटी क्या करता है, क्लेम को उसे रिकॉग्नाइज करता है, और स्टेट क्या करता है, मेंटेन करता है और इन्फोर्स करता है, यानी उसे लागू करता है, ठीक है। यानी क्लेम बिकम Rights, यानी राइट क्लेम तभी राइट बन सकता है जब उसे रिकॉग्नाइज किया गया सोसाइटी के द्वारा और मेंटेन और इन्फोर्स्ड यानी लागू और उसे प्रोटेक्ट किया गया स्टेट के द्वारा। अब इसमें कहा जा रहा है नेक्स्ट पॉइंट है कि rights are not merely claims, they are social claims, they are not claims but they are in the nature of claims. यानी इसमें कहा जा रहा है कि Rights जो है वो सिर्फ क्लेम नहीं है, वो सोशल क्लेम्स है, सोसाइटी का क्लेम्स है, सोसाइटी के द्वारा क्लेम किया गया है, ठीक है, और वो नेचुरल क्लेम है, यानी नेचर, यानी आप कह सकते हो सोसाइटी का नेचर के थ्रू, नेचर, सोसाइटी का नेचर है कि उसे उसे क्लेम करना है, यानी क्लेम है, नेचुरल क्लेम है, ठीक है, नेचुरल क्लेम्स के थ्रू Rights जो है ओरिजिनेट हुआ है। Claims which are social in nature are right, यानी जो भी क्लेम जो है वो सोशल है, सोसाइटी से रिलेटेड जितने भी क्लेम्स है उसे हम Rights कह सकते हैं। They are, अब आगे है कि there are no rights social claims, ठीक है, यानी अब Rights को हम लोग सोशल क्लेम का भी नाम कह सकते हैं, यानी सोशल क्लेम से Rights क्या है, सोशल क्लेम्स है, सोसाइटी उसे क्लेम करता है, सोसाइटी के द्वारा रिकॉग्नाइज किया जाता है और स्टेट जो है उसे मेंटेन करता है और प्रोटेक्ट करता है, सीधी सी बात है, ठीक है। There are no rights social claims when there is a no society, यानी अब देखो कि आपकी अगर सोसाइटी नहीं रहेगा तो आप कह सकते हो कि Rights प्रिवेल होगा, यानी Rights जब तक सोसाइटी नहीं है तब तक Rights का क्या वैल्यू, Rights है ही नहीं, यानी जब तक Rights कहाँ रिकॉग्नाइज्ड होगा या फिर कहाँ प्रोटेक्ट होगा या कहाँ मेंटेन होगा या कहाँ इन्फोर्स्ड होगा, एक सोसाइटी होना चाहिए Rights को इन्फोर्स करने के लिए, मेंटेनेंस के लिए या फिर उसे रिकॉग्नाइजेशन के लिए। तो सोसाइटी जो है, जब तक सोसाइटी नहीं रहेगा तब तक Rights का कोई वैल्यू नहीं है, Rights हो ही नहीं सकता है। आगे है कि rights are social claims given to individual as a member of society and are in the form of rewards as as a respond to the duties of the individual have performed. मतलब इसमें कहने की कोशिश की जा रही है कि Rights जो है वो तो सबसे पहले सोशल क्लेम्स है और वो इंडिविजुअल को as a member of society दिया जाता है, ठीक है, सीधी बात है कि Rights किसको मिलेगा, इंडिविजुअल को मिलेगा, और इंडिविजुअल कहाँ रहते हैं, सोसाइटी में रहते हैं, यानी सोसाइटी के एक इंडिविजुअल को जो है राइट दिया जा रहा है। और Rights कब दिया जा रहा है और क्यों दिया जा रहा है, क्योंकि उन्होंने अपना ड्यूटी जो है अच्छे से परफॉर्म किया है सोसाइटी में, तभी उसे Rights मिलता है। अब एक क्रिमिनल को उसका Rights जो है ले लिया जाता है, यानी आपको फ्रीडम जो है, राइट टू फ्रीडम जो है वो छीन लिया जाता है, आपको जेल में बंद किया जाता है जो क्रिमिनल है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसका Rights जो है, क्योंकि उसकी ड्यूटीज़ जो है वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहा है सोसाइटी में, तो उसका Rights जो है, Rights को छीन के उसे जेल में बंद कर दिया जा रहा है। तो ये एक आप कह सकते हो कि समझने के लिए ठीक है कि Rights तभी दिया जाता है उसे जब तक वो अपना ड्यूटी को परफॉर्म करता है सोसाइटी में अच्छे से। यानी आप अच्छे से अपना ड्यूटीज़ को परफॉर्म कर रहे हो, एक इंडिविजुअल अपने ड्यूटीज़ को परफॉर्म कर रहा है सोसाइटी में अच्छे से, तो वो अपने Rights को एंजॉय कर सकता है। अदरवाइज उससे, उससे, उससे जो है Rights ले लिया जाएगा। कौन लेगा ये Rights? तो मेंटेनेंस वाला किसका काम है? स्टेट का काम है मेंटेन करना। यानी Rights का काम क्या है? Rights जो है किसके द्वारा मेंटेन किया जा रहा है? स्टेट के द्वारा। तो स्टेट क्या करेगा? वो Rights जो है उससे छीन लेगा, यानी उसे जेल में बंद कर देगा, ठीक है। अब आगे है कि rights are social because their claims stand to strengthen the society and accordingly their rights are never against the society. तो इसमें कहने की कोशिश की जाए कि राइट जो है सोशल क्लेम्स जो है वो सोसाइटी को स्ट्रेंथन करता है, सोसाइटी को मजबूत बनाता है, और कोई भी राइट्स जो है वो सोसाइटी के अगेंस्ट नहीं है। आप कह सकते हो rights to right to freedom of speech, right to freedom of expression, right to freedom of आप कह सकते हो रिलीजन, या फिर आप एजुकेशन, लाइफ, जो जो भी है ये आपका जो है सोसाइटी के अगेंस्ट नहीं है, ये सोसाइटी के फेवर में है, सोसाइटी के साथ जा रहा है, यानी सोसाइटी के साथ है। आप कह सकते हो कि कोई भी राइट जो है वो एंटी सोशल Rights नहीं है, यानी और जितने भी Rights हैं सो सब जो है सोसाइटी से ही डेवलप हुए हैं और सोसाइटी को स्ट्रेंथन बनाते हैं। वो कोई भी राइट जो है एंटी सोशल Rights नहीं है। अब आगे है कि Rights, अब आगे का पॉइंट में ये कहा जा रहा है कि rights as a social claims are to be maintained, enforced and protected. मतलब एज ए जो राइट जो है सोशल क्लेम, राइट जो सोशल क्लेम है तो उससे मेंटेन किया जाना चाहिए, उससे इन्फोर्स्ड किया जाना चाहिए और प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए, ठीक है। यानी उसे प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है, इन्फोर्समेंट की ज़रूरत है और, और मेंटेनेंस की ज़रूरत है। तो कोई इंस्टीट्यूशन होना चाहिए कि ये सब अपना रोल जो है निभाए। तो institution of state has a defined role to play, यानी इसमें जो है कि डेफिनेट रोल टू प्ले। तो इसमें जो कहा जा, कहा जा रहा है कि स्टेट का बहुत बड़ा रोल होता है इसे जो है मेंटेन करने में, प्रोटेक्ट करने में, इन्फोर्स करने में, ठीक है। तो स्टेट का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। अब इसमें कहा जा रहा है कि it it is a society and not the state that reward individual after their having a perform their duties with the with their rights. मतलब इसमें कहने की कोशिश की जा रही है कि स्टेट जो है वो राइट नहीं देता है इंडिविजुअल को। अगर आप ड्यूटी अच्छे से निभा रहे हो तो आपको सोसाइटी में खुद ब खुद राइट मिलता है, सोसाइटी राइट देती है, और राइट का प्रोटेक्शन जो है वो स्टेट करता है, प्रोटेक्शन का जो पार्ट है वो स्टेट का है, ठीक है। अब आगे का पॉइंट में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि Rights जो है और राइट और पावर में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले कहा जा रहा है कि rights are social claims, right तो सोशल क्लेम्स है, ये आप समझ गए। तो वो पावर नहीं है, Rights जो है वो पावर, आप कभी कभी कह सकते हो कि राइट है हमारे पास, पावर है, तो पावर नहीं है, राइट सोशल क्लेम्स है और पावर अलग चीज़ है, वो पावर नहीं है। Rights and power have to be distinguished, यानी Rights और पावर को डिफाइन करना चाहिए, यानी अलग अलग रखना चाहिए। पावर बहुत अलग चीज़ है, Rights अलग चीज़ है, सोशल क्लेम्स है राइट, वो इंडिविजुअल का ड्यूटीज़ है। ड्यूटी अगर आप अच्छे कर रहे हो तो आपको सोशल सोसाइटी Rights दे रहा है, आपको पावर नहीं दे रहा है सोसाइटी। पावर जो है वो एक फोर्स है, फिजिकल फोर्स है, ठीक है। यानी नेचर जो है एक nature has यानी नेचर जो है एक इंडिविजुअल को सर्टेन अमाउंट ऑफ फोर्स दिया है, पावर दिया है कि वो कुछ काम कर सके, यानी वो अपने नीड को सेटिस्फाई कर सके, तो अपने फिजिकल नीड को सेटिस्फाई कर सके, यानी अपना हाथ पैर लिम्स है उसके पास वर्क करने के लिए। तो विदाउट वर्क आप, आप कैसे इंडिविजुअल अपना, अपने आप को डेवलप करेगा, अपने आप को इंडिविजुअल अपना पर्सनैलिटी को डेवलप करेगा। विदाउट एनी फोर्स जो है, फिजिकल फोर्स, वो अपना इंडिविजुअल अपने पर्सनैलिटी को डेवलप नहीं कर सकता, या मेंटल फोर्स, बहुत सारे फोर्स हैं। तो एक पावर और Rights में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। वो फिजिकल फोर्स की तरह काम करता है पावर्स, ठीक है, एक एनर्जी की तरह काम करता है। Power is a physical force, that is energy, energy की तरह काम कर सकता है। आप अगर फोर्स के बेसिस पे Rights को स्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हो तो वो नहीं हो सकता, यानी on the basis of force we can not establish a right, ठीक है, यानी सोशल जो है, सोशल क्लेम जो है on the basis of force वो एस्टेब्लिश नहीं हो सकता है। आगे का पॉइंट में है कि if a person has power it doesn't necessarily mean that has a right. मतलब किसी के पास पावर है तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उसके पास Rights हो, ठीक है। अब देखो कि आप कह सकते हो कि किसी के पास बहुत मतलब अलग नेगेटिव फोर्स है, यानी उसने उस अपने फोर्स को यानी अपने एनर्जी को नेगेटिव वे में इस्तेमाल किया, यानी कोई करप्शन मतलब कोई क्राइम किया, तो वो क्या किया कि वो उस फोर्स से वो Rights का, Rights का भागीदारी नहीं हुआ, ऐसा हुआ कि वो क्राइम करने के बाद उससे Rights छिन गया, ठीक है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पावर जो है यानी नेगेटिव फोर्स, फोर्स जो है वो उसको Rights दिलाएगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। नेसेसरी नहीं है कि उसके पास Rights हो अगर उसके पास फोर्स है या पावर है तो। एक इंडिविजुअल के ही has rights as a member of society, as a social being, मतलब उसके पास Rights है तभी जब वो सोसाइटी का मेंबर है, वो सोशल बीइंग है, सोसाइटी के लिए अपनी ड्यूटीज़ को परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। और इसमें कहा जा रहा है नेक्स्ट पॉइंट पे कि ना isolated person has no rights. अगर एक इंडिविजुअल अपना आइसोलेटेड है, एक अलग ही जैसे आइलैंड पे एक पर्सन है, उसके पास कोई Rights नहीं है, कोई Rights उसका कोई मतलब लाइफ का भी कोई गारंटी नहीं है, कुछ भी नहीं कहा जा सकता है कि उसके साथ क्या होगा, ठीक है। तो एक आइसोलेटेड पर्सन जो है उसके पास कोई Rights नहीं होता है, ठीक है। अब इसमें कहा जा रहा है नेक्स्ट पॉइंट में कि as a individual we have power, as a social being that is as a member of society we have rights. मतलब इंडिविजुअल की बात करें तो हमारे पास पावर हो सकता है, as a individual we have power force, ठीक है। बट सोशल बीइंग की बात करें तभी हमारे पास Rights हो सकता है। जब अगर हम इंडिविजुअल आइसोलेटेड है तो हमारे पास पावर हो सकता है मगर Rights नहीं हो सकता है। लेकिन अगर हम सोसाइटी में हैं तो हमारे पास पावर भी हो सकता है और Rights भी हो सकता है। अगर हम अच्छे अपने पावर को अच्छे से इस्तेमाल करें तो Rights यानी हमारा इम्प्रूवमेंट होगा। अगर हम नेगेटिव वे में इस्तेमाल करेंगे हम अपने पावर को तो Rights जो है हमसे छीन सकता है, ठीक है। तो ये बात है कि सोसाइटी में पावर भी ज़रूरी है, लेकिन अगर उस पावर को अच्छे वे में इस्तेमाल किया जाए तो हमारा Rights जो है यानी हमारा डेवलपमेंट ही होगा। अगर गलत वे में इस्तेमाल किया जाए उस फोर्स को, उस पावर को, तो हमारा राइट छीन सकता है। अब नेक्स्ट पॉइंट में कहा जाता, कहा जा रहा है कि as isolated individual we have no rights, rights हमारे पास नहीं है, ठीक है। एक आइसोलेटेड इंडिविजुअल जो है उसके पास Rights नहीं है। And as a social being we have no power, no rights to say और to do act the way we want. मतलब ऐसा भी नहीं है कि जैसा हम चाहते हैं वैसा हो। जैसे अगर हम सोसाइटी में अगर रहते हैं तो ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि जो हम चाहेंगे वही हो, यानी अगर वो अच्छा है तभी होना चाहिए, अगर वो बुरा है और हम चाह रहे हैं तो वो ज़रूरी नहीं है कि वो आपके Rights को यानी आपके पावर को शो कर रहा है, ठीक है। तो वो पावर का डेफिनेशन नहीं हुआ कि आपका जो पावर है वो दूसरे को हार्म करे, ठीक है। यानी सोसाइटी में अगर रहते हैं तो सोशल बीइंग की तरह रहें, ठीक है।